हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर अनिल कुशवाहा आज आपके लिए लेकर आए हैं जो हमारा नेक्स्ट पॉइंट था, जो चर्चा का विषय चल रहा था, उसी के आगे का ये कंटिन्यू करते हैं। हम आपको जो आज पढ़ाने वाले थे वो थे PLACENTATION। ये हमारी नेक्स्ट क्लास है। हम आपको पढ़ा रहे थे प्लांट फिजियोलॉजी। क्या पढ़ा रहे थे? सॉरी, प्लांट मार्फोलॉजी। मार्फोलॉजी चल रही थी, प्लांट मार्फोलॉजी और मार प्लांट मार्फोलॉजी के अंतर्गत उसका नेक्स्ट पार्ट था। तो हमने फ्लावर के बारे में पढ़ा रखा था। अभी PLACENTATION से आपने देखा था TGT और PGT, इसके अलावा GIC, इसके अलावा आपका ASSISTANT PROFESSOR में एग्ज़ाम में आपने देखा था कि PLACENTATION से दो दो लगभग क्वेश्चन फंसे थे। PLACENTATION बहुत कंफ्यूजिंग होता है कि इस फैमिली में कौन सा PLACENTATION देखने को मिलता है। ये अक्सर बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग होता है, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक होता है, समझ में नहीं आता कि कैसे इसको करें या कैसे के, आ, किस बेस पर करें। तो चलो आज ये जो क्लास है हमारी, ये क्लास हमारी यूट्यूब पर भी जाएगी, ध्यान रखिएगा, यूट्यूब पर भी जाएगी। और जो हमारे मित्र यूट्यूब से जुड़े हैं और वो मेंबरशिप लेना चाहते हैं डॉक्टर नोट्स ऑफ Biology की, तो अभी नाइन नाइन्टी नाइन, नौ सौ निन्यानवे का एक नया बैच शुरू हुआ है TGT और PGT के नाम से। लगभग चार पाँच दिन हुए शुरू हुए। मेंबरशिप नौ सौ निन्यानवे है। हमारा ऐप है डॉक्टर नोट्स Biology का ऐप है, जिसे आप गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करके साइन अप करके मेंबरशिप ले सकते हैं। जो LT वाला जो बैच चल रहा है उसकी वैलिडिटी LT के एग्ज़ाम तक, जब तक एग्ज़ाम नहीं होगा तब तक ये बैच चलता रहेगा। और ये अगर इससे ज्वाइन होना है तो एट नाइन्टी नाइन की मेंबरशिप है, इससे ज्वाइन होना है तो नौ सौ निन्यानवे की मेंबरशिप है। ये अभी शुरू हुआ है, ये अभी काफ़ी समय से पहले से शुरू हुआ है, मगर दोनों में वीडियो क्रम से लगे हैं। जो क्लास हो जाती है वो ऐप पर स्टोर हो जाती है, जब चाहे तब देख सकते हैं। इसके अलावा आपने देखा था कि ये भी आपको बताना ज़रूरी है कि डॉक्टर नोट्स परिवार की अचीवमेंट क्या है। चूँकि देखिए ऐसा है, जब आप कहीं जुड़ते हैं, अगर कहीं मेंबरशिप ले रहे हैं दस बीस पचास रुपए और सौ दो सौ पाँच सौ हज़ार खर्च कर रहे हैं, तो पता तो चलना चाहिए कि भैया इन्होंने क्या किया है, जो अभी एग्ज़ाम हुए इनका क्या योगदान रहा, इन्होंने जो पढ़ाया वो फंसा कि नहीं फंसा, कि केवल आ, मतलब हवा में बातें करते हैं और कोई इनके पास रिकॉर्ड नहीं। तो हम आपको बता दें TGT 2021 में सत्तर प्लस मित्र सेलेक्ट हुए डॉक्टर नोट्स Biology के। TGT 2016 की अगर बात करें तो लगभग 35 प्लस में सेलेक्ट हुए थे। PGT की अगर बात करें तो 40 मित्रों ने इंटरव्यू दिया था, उसमें 15 प्लस मित्र सिलेक्ट हुए। और GIC प्री की बात करें तो GIC प्री में हमारे लगभग डेढ़ सौ मित्र सेलेक्ट हुए थे। अगर हम आश्रम पद्धति की बात करें तो लगभग 50 से लेकर 70 मित्र तक यहाँ सेलेक्ट हुए। अगर ASSISTANT PROFESSOR BOTANY की बात करें तो लगभग 10 मित्र ASSISTANT PROFESSOR BOTANY में इंटरव्यू कॉल है। ये रिकॉर्ड है हमारा, क्योंकि हम रात्रि में आपके साथ डिस्कशन भी करते हैं, हर रात्रि में आपके साथ डिस्कशन करते हैं। रात लगभग नौ पंद्रह से लेके साढ़े दस बजे तक आपके साथ लगातार डेली डिस्कशन करते हैं। क्लासेस जो ऐप पर आती, वीडियो क्लास जो होती है कोचिंग की तरह वो तो आती हैं, उसके अलावा भी डिस्कशन करते हैं जिससे आपको कहीं भी क्वेश्चन मिस ना करें। उसके अलावा हमारी पूरी लाइब्रेरी है, नोट्स की लाइब्रेरी है जिससे आप जुड़ते हैं, जीएस की लाइब्रेरी जुड़ते हैं, Biology की लाइब्रेरी जुड़ते हैं, और कोई समस्या होती है तो बात करते हैं। क्योंकि ये परिवार है ना कि कोचिंग संस्थान है। कोचिंग संस्थान आपसे हर बात पे पैसे लेगा और ये क्या है, परिवार की तरह हम सब मिलकर पढ़ते हैं और मिलकर पढ़ाते हैं एक दूसरे को, जिससे सिलेक्शन इतना दे पा रहे हैं। तो चलिए PLACENTATION की बात करते हैं। और PLACENTATION का मतलब क्या होता है पहले ये समझ लेते हैं। PLACENTATION का मतलब ये होता है, प्लस जो PLACENTATION का मतलब होता है आ, क्या होता है, विन्यास। और किसका विन्यास, तो बीजांड न्यास बोलते हैं। क्या बोलते हैं, बीजांड न्यास। बीजांड का लगने का जो क्रम होता है उसको बीजांड न्यास के नाम से। अब बात करते हैं बीजांड न्यास की। और बीजांड न्यास पे बोलते क्या, PLACENTATION यानी ओव्यूल का ध्यान रखने का, ओव्यूल का जो लगने का क्रम होता है वही PLACENTATION कहलाता है और प्लेसेंटा के द्वारा लगता है। यहाँ हम आपको ये नहीं सिखाने कि कौन सा PLACENTATION कैसा होता है ना, यहाँ कोई भी ऐसा उद्देश्य, हम फिर आपसे बोल रहे हैं, हम जो सिर्फ पढ़ाते हैं वो उद्देश्य सिर्फ इतना है कि क्वेश्चन एग्जाम में गलत ना हो। हम आपको विद्वान बनाने के बिल्कुल फिराक में नहीं है। तो हम आपको एक ट्रिक बताने जा रहे हैं, उस ट्रिक को याद रखेंगे, चार लाइनें हम आपको लगाएंगे, PLACENTATION से आया हुआ क्वेश्चन कभी भी गलत नहीं होगा। तो थोड़ा सा इसको इरेज करना है तो आप लोग को थोड़ा सा धैर्य बनाए रखिए, ये इरेज कर दिया। हमने कल भी ट्रिक बताया था, वो ट्रिक का चूँकि ये क्लास है और ये PLACENTATION तो हमें भी कभी याद नहीं हुआ, मगर ट्रिक जब ट्रिक तैयार की तब से हमारा कोई क्वेश्चन कभी गलत नहीं हुआ। और हमारे मित्र जो ASSISTANT PROFESSOR तक का एग्ज़ाम दिए हैं उनके भी क्वेश्चन यहाँ से गलत नहीं होते हैं। तो चलिए ट्रिक देख लेते हैं क्या है। है पीपीसी स्क्वायर, पीपीसी स्क्वायर ने असलम, असलम की बात, की बात फक्र से, तो ऐसे लिख सकते हैं या तो फक्र ऐसे लिख सकते हैं, यहाँ हम लिखते हैं फक्र से, फिर आता है क्या किया फक्र से, नहीं यहाँ मज़ा नहीं आ रहा है, उस पे चले ना, इस पे चलो, फक्र से स्पेस नहीं, रुकिएगा बोर्ड पे लेके चलते हैं आपको, बोर्ड पे चलेंगे तो चीज़ें समझ में आएंगी। तो चलो देखते हैं क्या है, चालू हो गया है। अब यहाँ हमने कहा था पीपी, पीपी सी स्क्वायर ने असलम की, तो असलम की बात फक्र से, तो हम ऐसे लिखते हैं ना फक्र से, ये वैसे फक्र से सुनी, तो ये हमने लिख दिया सुनी, सुनी और सुनी, लेकिन ध्यान रखिएगा, लेकिन मिले नहीं, क्या लिखा, मिले नहीं, तुम बको जी, तुम ब-, चलो, चलो बको लिखा है तो मैं इसे लिख सकते हैं बको कामा जी, तुम बको जी। ये इतने, बस इतनी लाइनों से हम आपको ये बता दें कि मित्र कोई भी आपका क्वेश्चन आ जाए PLACENTATION से, और PLACENTATION याद नहीं होते कभी गलत नहीं, अब कैसे नहीं होगा, तो चलो एक एक को हम डिकोड करते हैं। पीपीसी स्क्वायर, तो पहले पी से हो गया पैराइटल, क्या हो गया, पैराइटल PLACENTATION, किसमें पाया जाता है, तो इस पी से हो गया क्या, पैपाविरेसी, पैपाविरेसी। सी, सी का मतलब दो सी है ना, तो एक सी से हो गया क्रूसीफेरी, क्रूसीफेरी, और एक से एक सी से दूसरी सी से क्या हो गया, दूसरी सी से हो गया कुकरबिटेसी, कुकरबिटेसी। ठीक, अब हम बात करते हैं असलम की, तो असलम से क्या हो गया, असलम अलग अलग लिख दे, नहीं समझ में। ए से वो कौन सा हो गया, पहला जो शब्द है वो PLACENTATION का नाम है, axile PLACENTATION, PLACENTATION, axile PLACENTATION किसे, यस से कौन से हो गया, सोलेनेसी। यल से हो गया, यल से कौन से हो गया, लिलिएसी। यम से कौन सी हो गई, मालवेसी। आ गया। अच्छा, फक्र आया, फक्र, अब यहाँ हम लिख लेते हैं फक्र, फक्र को डिकोड कर लेते हैं, तो जो इंग्लिश में लिखे हैं फक्र, फक्र का मतलब क्या हो, यप से हो गया फ्री सेंट्रल PLACENTATION का नाम क्या हो गया, पहला अक्षर है फ्री सेंट्रल। सी आर से क्या हो गया, सी आर कैरियोफिलेसी, कैरियोफिलेसी, कैरियोफिलेसी हो गया। फ्री सेंट्रल PLACENTATION किसमें पाया जाता है, कैरियोफिलेसी में। सुनी का मतलब क्या हुआ, एस यू है, एस यू से क्या हुआ, super, superficial, superficial PLACENTATION, superficial PLACENTATION. तो एन आई लिखा है, एन आई से हो गया निम्फेसी, सॉरी ये हो सकता है हमारी पीठ के पीछे आ रहा हूँ, निम सुपरफिशियल किसमें पाया जाता है, निम्फेसी में। अब आता है मिले, मिले को डिकोड कर लें, तो मिले को अगर डिकोड करेंगे तो मिले को एम आई है, तो एम आई से हो गया marginal, marginal PLACENTATION, PLACENTATION, marginal PLACENTATION किसमें पाया जाता है, तो ली है तो ये हो गया लेग्यूमिनेसी, हो गया लेग्यूमिनेसी। फिर तुम बको, बको से क्या हुआ, बको को कहाँ करें, यहाँ कर दें, जगह कम है, आपने नोट कर लिया है, स्क्रीनशॉट ले लो।
ले लिया स्क्रीनशॉट। चलिए अब थोड़ा सा हम ऊपर करेंगे और ये आया बको जी, ये वाला है बको। बको का मतलब क्या हुआ, बको लिख दिया और ये लिख दिया जी, तो बको से बी से हो गया बेसल PLACENTATION. क्या हो गया, basal placentation. Placentation, basal placentation किस में देखने को मिलता है, तो ये सी ओ है, सी को ओ का मतलब हुआ कंपोजिटी, कंपोजिटी में देखने को मिलता है। और जी ई से क्या मतलब हुआ, ग्रेमिनी, कंपोजिटी और ग्रेमिनी में। अब आप बताओ, अब आप हमें मित्र ये बताओ कि आप तो कोचिंग खूब पढ़ते हैं, आप बताओ यहाँ PLACENTATION कभी गलत होगा? नहीं। कितना पढ़ना है, केवल याद रखना पीपीसी स्क्वायर ने असलम की बात फक्र से सुनी लेकिन मिले नहीं तुम बको जी। यानी पीपी स्क्वायर एक व्यक्ति है जो असलम की बात फक्र के साथ, गर्व के साथ सुन रहा है, फक्र के साथ आदमी नहीं सुनता है, और सुनी और लेकिन मिले नहीं, सुनी तो फोन पे सुना लेकिन उससे मिला नहीं, और बाद में बोला तुम बको जी, उसकी सुनी फिर बोलता है तुम बको जी। बस इतना आप याद कर लेंगे, PLACENTATION कभी गलत नहीं होगा। और अब चलते हैं तुम्हें PLACENTATION के दर्शन करा दें। ये PLACENTATION है, मार्जिनल PLACENTATION, और ये क्या होता है, कैसे होता है, इससे हमें कोई लेना देना नहीं है। हम आपको तब भी बता रहे थे कि डॉक्टर नोट्स परिवार सिलेक्शन इसलिए दे रहा है क्योंकि सिलेक्टेड पढ़ाते हैं। हम आपको बीए की तरह, बीएससी की तरह PLACENTATION, ये प्लेसेंटा निकला, फिर ये निकला, फिर ये वाल से निकला, हमें इसमें कोई इंटरेस्ट नहीं है, क्योंकि क्वेश्चन बस यही पूछा जाता है मार्जिनल PLACENTATION किस फैमिली में पाया जाता है और यह पौधे का नाम दे देगा। तो अगर आप फैमिली जानते हैं कि अरहर लेग्यूमिनेसी में पाई जाती है तो आप सही कर जाएंगे, खत्म बवाल। और एक्साइल PLACENTATION बस यहाँ से किस फैमिली में कौन PLACENTATION पाया जाता है, ये बार बार क्वेश्चन TGT PGT जो 2021 हुआ आप उसमें देखेंगे। मैं खुद एक ऐसा व्यक्ति हूँ जो पांच एग्जाम आपके साथ क्रैक किए। कितने एग्जाम क्रैक किए? पांच। TGT 2021 क्रैक किया, TGT 2021 में सिलेक्शन हुआ, PGT 2021 में सिलेक्शन हुआ, TGT 2016 में सिलेक्शन हुआ, GIC प्री में हुआ, आश्रम पद्धति प्री में हुआ। कितने एग्जाम हो गए? पाँच। पाँच में सिलेक्शन हो चुका है। तो आप तभी तो हुआ है जब हम सब मिलकर एक साथ मेहनत कर रहे हैं, ट्रिक्स के साथ पढ़ रहे हैं, सिलेक्ट सिलेक्टिव पढ़ रहे हैं। हम कोई भी नोट्स जो आप देख रहे हैं, हमारे जितने भी ऐप पर मित्र जुड़े हैं, तो क्यों? क्योंकि आपको छोटी क्लासें देते हैं, बिल्कुल सिलेक्टेड मैटर देते हैं कि बस आप पढ़ें और सिलेक्ट हो जाएं। मतलब चिड़िया की अर्जुन के जैसे चिड़िया की आंख देख रहे हैं तो बस वैसे दिखाते हैं कि हाँ बिल्कुल बहुत बड़ा मतलब वो नहीं है कि स्टूडियो हो और ये आए वो आए और बाद में पैसा लिया सब गायब हो गया, ऐसा यहाँ कुछ है ही नहीं। क्योंकि पैसा जो मेंबरशिप ली जा रही है वो इस बात की ली जा रही है कि ऐप का खर्च आता है, ऐप के मेंटेनेंस का खर्च आता है, ऐप को डेवलपिंग करने का खर्च आता है, उसको रन कराने का खर्च आता है, डाटा का खर्च आता है।
इंस्ट्रूमेंटल कुछ खर्च आते हैं तो वो हमारे प्रॉपर चलते रहें। बकाया सारी सेवाएं फ्री ऑफ कॉस्ट उपलब्ध हैं आपको, जैसे कि डिस्कशन है, नोट्स है, प्रैक्टिस सेट है, हर संडे को प्रैक्टिस सेट देते हैं। उसके अलावा सारी क्लासेस हैं और आपका कभी-कभी हम लोग फ़ोन पे भी ग्रुप कॉलिंग करते हैं एक दूसरे से, सबकी समस्याएं भी लगभग दो दो दस दस दिन में सुनते एक दूसरे की रहते हैं। और बकाया कोई समस्या तो आप कॉल कर सकते हैं। कॉल करने के लिए नंबर सब आप जानते हैं, चौरानवे बावन नौ सौ बीस पाँच सौ आठ। ये हमारा टेलीग्राम नंबर भी है और ये व्हाट्सअप नंबर है। यहाँ मैसेज आप करते हैं तो देखते हैं, रिप्लाई ज़रूर करते हैं। अच्छा, तो वही मार्जिनल PLACENTATION, तो यहाँ हमने ट्रिक क्या बताई थी, मिले, मिले का मतलब मार्जिनल किसमें पाई लेग्यूम में। एक्साइल PLACENTATION, तो हमने क्या बताया था, असलम, क्या बताया था, असलम, असलम से एक्साइल, यस से क्या था सोलेनेसी, यल से लिलिएसी, यम से मालवेसी। देखिए आपकी समस्याएं खत्म। अच्छा, अब आता है फ्री सेंट्रल। फ्री सेंट्रल का मतलब हम क्या बताया था, फक्र से, फक्र में एफ से आता है फ्री सेंट्रल, सी आर से आता है कैरियोफिलेसी, और बार बार क्वेश्चन ये एग्जाम में देखने को आपको मिलता है कैरियोफिलेसी वाला। फिर आता है पैराइटल PLACENTATION, हमने बताया था ना P P C square, P से क्या हुआ पैराइटल, और इस पी से क्या हुआ पैपाविरेसी, इस सी से क्या हुआ क्रूसीफेरी, दूसरी सी से क्या हुआ कुकरबिटेसी। अब बकाया आप देखेंगे तो पैराइटल PLACENTATION में क्या होता है, आंतरिक वाल से ही प्लेसेंटा में लगे रहते हैं। सुपरफिशियल PLACENTATION, सुपरफिशियल में हमने बताया क्या था, सुपरफिशियल में हमने आपको बताया था बकोजी पीपी स्क्वायर ने असलम की बात फक्र से सुनी, आ, सुनी, तो हमने क्या बताया था सुनी, फक्र से सुनी, सु, सु, ये एस यू से हुआ सुपरफिशियल और एन से हुआ निम्फिया, यानी निम्फिएसी कुल में देखने को मिलता है। बेसल की बात करें, बेसल PLACENTATION में हमने कहा था ना बको जी, तो बको में हो गया बेसल और को से हो गया कंपोजिटी और जी से हो गया ग्रेमनी। अब बताओ, अब ये कितना बिल्कुल सरलता के साथ बिना किसी छेड़छाड़, किसी बिना भेदभाव के आपको पूरा PLACENTATION हमने रटा दिया है। कसम है कि आप आज के बाद कभी क्वेश्चन गलत करेंगे। अच्छा, अब आता है फ्रूट। फ्रूट से भी एक नए क्वेश्चन आपको देखने को मिलता है फल से। हम बिल्कुल सिलेक्टेड पढ़ाएंगे, कुछ भी यहाँ एक्स्ट्रा आपको नहीं मिलेगा। इसके बाद हमें लगता है फ्रूट के बाद हम लोग स्टेम, रूट और लीफ पढ़ेंगे। उसके बाद फैमिलियाँ लगभग छः सात दस पंद्रह फैमिली हैं, वो फैमिलियाँ फिर स्टार्ट करेंगे। फल, फल में क्या आता है, when fruit develop from ovary called true fruit. जब फल, ध्यान रखिएगा, जब फल ओवरी से डेवलप होता है, किससे, ओवरी से विकसित होता है, जब फल ओवरी से विकसित होता है तो इस प्रकार के फल को हम क्या कहते हैं, तो सत्य फल कहते हैं। क्या बोलते हैं, सत्य फल के नाम से जानते हैं। अब ये फल होते कितने, असत्य फल क्या होते हैं भी देख लो। वो फल जो ओवरी के अतिरिक्त अन्य फूल के किसी भी हिस्से से, जैसे कि थैलमस सेब किससे विकसित होता है, थैलमस से, तो ऐसे जो मतलब ओवरी के अलावा अन्य किसी हिस्से से विकसित हो जाते हैं वो असत्य फल या फॉल्स फ्रूट के नाम से जाने जाते हैं। टाइप ऑफ फ्रूट्स की बात करें, फल के प्रकार, तो आते हैं सिंपल, एग्रीगेट और कंपोजिट या मल्टीपल फ्रूट। तो सिंपल फ्रूट क्या होता है? साधारण फल बोलते हैं। Simple fruit develop from monocarpellary. Carpel क्या होते हैं? यानी एक कार्पल से बना हुआ, मोनोकार्पल या मल्टीकार्पलरी। और ये कैसे होते हैं? सिनकार्पस, सारे कार्पल आपस में जुड़े रहते हैं और सिंगल फ्लावर होता है। एग्रीगेट क्या होते हैं? बाई या मल्टीपल कार्परी हो, कार्पलरी होती है, ओवरी बट्टा एपोकार्पस। ओवरी क्या होती है? मगर अलग अलग होती है, apocarpous, ovary of single flower. Composite में क्या होता है? Develop from the whole inflorescence, पूरे के पूरे पुष्प का, सबको हम बताएंगे। सिंपल की बात करें, सिंपल फ्रूट कौन से होते हैं या फल कौन से होते हैं, साधारण फल, तो ड्राई सिंपल फ्रूट और फ्लैसी सकुलेंट, जिनमें मांसल होते हैं, खाने में मतलब मांसल होते हैं, और एक होते हैं ड्राई फ्रूट। तो ड्राई फ्रूट के तीन भाग हैं, डिहिसेंट, इनडिसेंट और साइजोकार्प, ये होते हैं। तो अब इनको एक एक को हम यहाँ से देखेंगे। डिहिसेंट फ्रूट क्या होते हैं? डिहिसेंट डिहिसेंट फ्रूट क्या होते हैं? तो ये पहले आता है लेग्यूम, फॉलिकल, सिल्कुआ, सिलिकुला। और ये सिल्कुआ सिलिकुला आपके एल टी 2018 में क्वेश्चन बन चुका है। डिहिसेंट फ्रूट में लेग्यूम, फॉलिकल, सिल्कुआ, सिलिकुला, अगर यहाँ से लिखेंगे लेग्यूम, फॉलिकल, सिलिकुआ, सिलिकुला और कैप्सूल, ये फ्रूट। तो पहले हम ले लेते हैं लेग्यूम। ध्यान से सुनिएगा, बड़ी सरल भाषा में चीजें समझेंगे। लेग्यूम, लेग्यूम क्या होता है? ये दोनों तरफ से फट, क्या फटता है? दोनों तरफ से, फली दोनों तरफ से फटती है, ऊपर से भी फट जाती है, नीचे से, ऊपर से नीचे की ओर फटती है। कहाँ से फटती है? ऊपर से नीचे, जब पक जाता है उसकी बात, जैसे कि सटाइवम यानी मटर आदि में, इसमें मटर में लेग्यूम किसमें देखने को मिलता है? मटर में। दोनों सटाइवम देखने को मिलता है, पाइजम सटाइवम में, तो ये प्राय मटर में देखने को मिलता है। फॉलिकल की बात करें, फॉलिकल क्या होता है? ये केवल एक तरफ से फटता है, ध्यान रखिएगा। और लेग्यूम दोनों तरफ से फटता है, फॉलिकल केवल एक तरफ से फटता है, जैसे कि मदार यानी कैलोट्रोपिस में देखने को मिलता है, मदार में।
फिर बात करते हैं सिल्कुआ। सिल्कुआ क्या होता है? सिल्कुआ डेवलप फ्रॉम बाइकार्पल्स, किससे विकसित होता है? Carpel. Have false septum called replum. Siliqua flower, siliqua जो फ्रूट होता है या सिल्कुआ जो फल होता है उसके मध्य में रेपलम पाया जाता है, फॉल्स सेप्टम पाया जाता है, इसे रेपलम कहते हैं। ये दोनों तरफ से फटता है, ये नीचे से ऊपर की ओर फटता है, दोनों तरफ से फटता है, मतलब इस साइड से भी और इस साइड से भी, दोनों तरफ से फट रहा है और नीचे से ऊपर की ओर फटता है। नहीं देखिए ये फली है, ये लगी है, मगर ये आगे से क्या होता है, इधर से फटता है, इधर नीचे से फटता है, बेस से, आधार से, ये एपेक्स है, आधार से फटता है, दो भागों में बढ़ जाता है, बीच में रेपलम है और ये दाने लगे रहते हैं। और सिलिकुला क्या होता है, ध्यान रखिएगा, सिलिकुला क्या होता है। सिलिकुला की बात करें, इसमें फल की लंबाई और चौड़ाई समान होती है, फल की लंबाई और चौड़ाई समान होती है। लक्षण सिल्कुआ जैसे ही होते हैं, जैसे कि सिल्कुआ के होते हैं वैसे सिल्कुला के होते हैं, मगर फल की लंबाई चौड़ाई कैसी होती है, समान होती है। जैसे कि कैप्सेला, कैप्सेला, दूसरा आइबेरिस अमारा में देखने को मिलता है, आइबेरिस अमारा में। कैप्सूल की अगर बात करें, कैप्सूल क्या होता है? कैप्सूल बाइकार्पलरी होता है या फिर मल्टी कार्पल कार्पलरी होता है और सुपीरियर ओवरी पाई जाती है। Base of the dehiscence three type, तीन प्रकार से ये फटता है। पोरस कैप्सूल होता है, पोरस ऊपर छिद्र होते हैं, या ट्रांसफर कैप्सूल होता है, या वाल्वुलर कैप्सूल, तीन प्रकार से ये फटता है। पोरस यानी ऊपर छेद हो जाता है, या ट्रांसफर्स या वाल्व बन जाते हैं। ये किस में देखने को मिलता है? तो पोर्टुलाका में देखने को मिलता है। किसमें? पोर्टुलैका में देखने को मिलता है, पाइपर, पाइपावर में देखने को मिलता है, पाइपावर का समय अफीम में, मालवेसी कुल में देखने को मिलता है, एकेंथेसी कुल में देखने को मिलता है, लाइनम में देखने को मिलता है, धतूरा में देखने को मिलता है। तो ये सब किस में देखने को मिलते हैं? कैप्सूल। अब आता है इंडिसेंस फ्रूट या सिंपल फ्रूट। इंडिसेंस फ्रूट, इनकी फलभित्ति पकने के बाद फटती नहीं है, तो इस प्रकार के फ्रूट्स को हम इंडिसेंस फ्रूट के नाम से जानते हैं। किसके नाम जानते हैं? इंडिसेंट फ्रूट के नाम से जानते हैं। पकने के बाद इनकी फलभित्ति फटती नहीं, वैसी की वैसी बनी रहती। जैसे कि एकीन, ये क्वेश्चन पूछा गया, achene develop from superior ovary. और सुपीरियर ओवरी क्या होती है? ओवरी ऐसी ओवरी जिसके नीचे से कैलेक्स, कोरोला, एंड्रोसियम, गाइनोसियम सब नीचे से निकली रहे, ओवरी ऊपर हो तो सुपीरियर बोलते हैं। Pericarp and seed coat remains free, इनमें जो पेरिकार्प होते हैं और सीड कोट सब फ्री होते हैं, जैसे कि पॉलीगोनम, मिराबिलिस, क्लेमाइटिस। क्लेमाइटिस याद रखिएगा, क्वेश्चन बन चुका है। ये एकीन किसमें देखने को मिलता है? क्लेमाइटिस। और क्लेमाइटिस किसका सदस्य है? रेननकुलस का सदस्य। मिराबिलिस जलापा, पॉलीगोनम में प्रायः एकीन प्रकार का फल बनता है। और एकीन प्रकार का फल कैसा है? ऐसा फल जो पकने पर फटता नहीं है।
दूसरा कैरियोप्सिस, कैरियोप्सिस गेहूं में देखने को मिलता है। कैरियोप्सिस, कैरियोप्सिस क्या होता है? इसमें पेरिकार्प और सीड कोट कंप्लीटली फ्यूज होते हैं। देखिए एकीन में दोनों स्वतंत्र होते हैं, पेरिकार्प और सीड कोट, सीड का जो आवरण होता है <clears throat> दोनों कैसे हैं? स्वतंत्र हैं। और कैरियोप्सिस में क्या है? दोनों फ्यूज हैं, दोनों कैसे हैं? फ्यूज हैं, जैसे कि ग्रेमनिकुल में, ग्रेमनिकुल में। अब आता है कैप्सेला। कैप्सेला, कैप्सेला क्या है? तो इसका क्या लिखेंगे? डेवलप फ्रॉम, किससे विकसित होता है? Develop from inferior ovary, inferior ovary. और इंफीरियर ओवरी हमने बताया था आपको कि वो इंफीरियर ओवरी अभी जब हम डिस्कस कर रहे थे एपीकार्प, मीजोकार्प इस तरह से, और जहां हमने हाइपोगाइनस, एपीगाइनस और पेरीगाइनस किया था, तो इंफीरियर ओवरी का मतलब क्या है कि कैलेक्स कोरोला ओवरी के ऊपर से सब निकलते हैं, ओवरी नीचे रहती है, तो इसे बोलते हैं कैप्सेला। कैप्सेला किसका लक्षण है? तो कंपोस्टी का। ध्यान रखिएगा ये कंपो कंपोजिटी का लक्षण है, ध्यान रखिएगा। बार बार कैरियोप्सिस और कम सिप्सेला पूछते हैं, फ्रूट किसमें देख, बार बार TGT PGT में दोहराया जाता है। तो सिप्सेला जो फ्रूट है वो कंपोस्टी फैमिली में कहता है डेवलप फ्रॉम इंफीरियर ओवरी, किसमें देखने को मिलता है? इंफीरियर। और हमने इंफीरियर ओवरी का फार्मूला बताया था सी सी आर यू, ये फार्मूला आपको बताया था। हमने कहा था किन किन फैमिलियों में इंफीरियर ओवरी पाई जाती है, उसके लिए हमने ट्रिक बताई थी कि केवल याद रखना सी सी आर यू यानी चंदू के चाचा रामपुर से अम्ब्रेला लाए, या तो ये ट्रिक याद कर लीजिएगा, अगर साठ में याद करना है तो सी सी आर यू हमने बताया था, चंदू के चाचा रामपुर से अम्ब्रेला लाए, या फिर याद कर लो सी सी आर यू. और इन्हीं ये जो C C R U family ये याद रखेंगे तो इनमें सब में इंफीरियर पाई जाती है, इनको छोड़ के सब में सुपीरियर पाई जाती है। तो ये हमने आपको बताया था develop from the inferior ovary. दूसरा pericarp and seed coat remains free, इनमें पेरिकार्प और सीड कोट दोनों फ्री होते हैं, जैसे कि सिप्सेला में। चलिए अब आता नट। नट किस में देखने को मिलता है? Nut, nut pericarp become hard and leathery. Pericarp जो होता है वो बहुत कठोर होता है, और किसमें देखने, नट के किसमें देखने को मिलता है? लीची, ट्रैपा यानी सिंघाड़े में, एनाकार्डियम यानी काजू में, यानी लीची, ट्रैपा, एनाकार्डियम आदि ये सब क्या है? नट की श्रेणी में आते हैं, क्योंकि इनकी जो पेरिकार्प है वो अत्यधिक कठोर होती है, इसलिए ये सब नट में आते हैं। समारा, समारा क्या होता है? पेरिकार्प इज विंग्ड, इनकी जो पेरिकार्प होती है उसमें क्या होते हैं? चारों तरफ विंग मतलब पंखे पाए जाते हैं, जैसे कि चिलबिल, हेलियोपिटेला, क्या बोलते हैं? हेलियोटेला में देखने को मिलता है पेरिकार्प विंग्ड।
फिर आता है साइजोकार्पिक। साइजोकार्पिक तीसरा प्रकार है, तीसरा प्रकार दो बताए थे, एडिशंस, इंडिसेंस और साइजोकार्पिक। साइजोकार्पिक क्या होते हैं ये भी देख लो। डिहिसेंस, डिहिसेंस का मतलब into one seeded segment compartment called mericarp. इनमें क्या होता है, एक एक सीड के लिए अलग अलग कंपार्टमेंट बना रहता है। On the basis of on on the basis of on of mericarp following type. In mericarp की उपस्थिति है जो एक एक कंपार्टमेंट उसके अलग पे अलग अलग होते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बार बार पूछते हैं। क्रीमोकार्प, क्रीमोकार्प धनिया में देखने को मिलता है। किसमें? धनिया में। किसका गुण है? अम्बली फेरी का। इसमें क्या है? कार्पोफोर पाया जाता है, ये दो डंठल कार्पोफोर, और इसमें क्रीमोकार्प फल पाए जाते हैं, ये धनिया में, अम्बली फेरी में। रेगमा किसमें देखने को मिलता है? डिहिसेंस इनटू थ्री कोकाई, ये फटता है तो तीन कोकाई में फटता है, जैसे कि कैस्टर में। जब आप फटे तब देखना, कैस्टर, कैस्टर जानते हैं तो पूछ देता है रेगमा फ्रूट किसमें पाया जाता है, रेगमा फ्रूट किसमें पाया जाता है, तो कैस्टर। कैस्टर का मतलब आरंडी या अंडी में देखने को मिलता है। अंडी चटकती है ना गर्मियों में, बच्चे खेलते हैं, ऊना पूना यहाँ रख के लड़वाते हैं, तो पता नहीं आप खेलेंगे नहीं खेले, हमने बचपन में खेला है भाई ये सब, गांव में रहते थे तो बचपन गांव का तो आनंद ही अलग है। शहर में तो बस बड़े बड़े बैग और दुनिया भर की परेशानी और बस पढ़ाई पढ़ाई पढ़ाई, और नौकरी लग जाए उसके बाद शादी, ज़िंदगी जिए कब। मगर गांव का जीवन बड़ा सुकून में होता है। अब आता है कैरसकुलस आता है dehiscence into four to seven cocci, ये अभी तक क्वेश्चन नहीं बना है। Double samara, double samara double seeded double winged fruit, इसमें क्या होता है, दो बीज होते हैं और दो विंग्ड होते हैं, जैसे कि एसर में। Very very important, double samara पूछा गया है। लोमेंटम, लोमेंटम किसमें देखने को मिलता है? कॉन्स्ट्रिक्टेड लेग्यूम किसमें देखने को मिलता है? एकेसिया, एकेसिया टर्मिनेंडस, जैसे कि इमली में, ग्राउंडनट, इनमें देखने को मिलता है, तो ये लोमेंटम की श्रेणी में आते हैं। अब आता है सिंपल फ्रूट फ्लैशी सकुलेंट, ऐसे फ्रूट जो सकुलेंट होते हैं, तो इसमें पेरिकार्प तीन भागों में बटी रहती है, एपिकार्प, मीजोकार्प और इंडोकार्प, तीन भागों में बटी रहती है पेरिकार्प। तो इसमें आता है ड्रूप, ड्रूप बहुत पूछा जाता है, बार बार एग्जाम में क्वेश्चन आता है ड्रूप से। ड्रूप क्या होता है? यूजुअली सिंगल सीडेड फ्रूट होते हैं। ड्रूप जो होते हैं वो किराया एक बीज वाले फल होते हैं। कैसे होते हैं? प्रायः एक बीज वाले फल होते हैं।
ये जो ड्रूप होते हैं इनमें एपीकार्प क्या होती है, बाहर वाली देखना, आम को लेके चलो, आम को सोचो, बाहर जो छिलका होता है पतला होता है, और जो बीच में हम गूदा खाते हैं, काटते हैं ना मोटा मोटा पीस, वो फ्लैसी और मोटा होता है। और इंडोकार्प चलो अंदर, अंदर क्या देखते हैं, अंदर देखते हैं गिठली है आम में, गिठली का अंदर का ऊपर का आवरण कठोर होता है, तो स्टोनी होती है, बस ड्रूप आ गया। ड्रूप के तीन भाग, ती, कौन कौन में पाया जाता है, मैंगो में, आम में, कोकोनट, पाम और अरेका नट में। इनमें प्राय ये किसमें देखने को, ड्रूप। और ड्रूप बार बार, खासकर मैंगो कोकोनट बार बार एग्जाम में देखने को मिलता है ड्रूप। बेरी किसमें देखने को मिलता है, एपीकार्प थिन होती है, बेरी जैसे टमाटर में कैसे होती है, देखिए एपीकार्प थिन होती है, मेसोकार्प फ्लैसी होती है और इंडोकार्प अभी थिन होती है। ये मल्टी सीड होता है, बीज प्लेसेंटा से अलग हो जाता है मैच्योर होने के बाद, जैसे कि टोमेटो, ब्रिंजल, बनाना, गुआवा आदि, ये सब बेरी के अंतर्गत आते हैं। इसके अंतर्गत आते हैं, बेरी के अंतर्गत आते हैं टोमेटो, ब्रिंजल, बनाना, गुआवा। इसमें क्या होता है, चित्रों को समझाने का तो कोई मतलब है नहीं। पेपो, पेपो क्या होता है, pepo, pepo develop from the inferior ovary, हमने सी सी आर यू बताया था, तो किसमें पाया जाएगा, कुकरबिटेसी में। Seed get attach at the placenta even all maturity, मतलब जब तक मैच्योर रहते हैं तब भी सीड जुड़े रहते हैं, जैसे कि कुकरबिटेसी में। पेपो किसमें देखो, कुकरबिटेसी, कद्दू आदि में। हेस्पेरिडियम क्या होता है, hesperidium, epicarp and mesocarp to form rimmed and endocarp thin and folded, juicy unicelled endocarpic hairs are edible. Endocarpic hair किसमें, जैसे कि नींबू में देखेंगे, नींबू को आप काटेंगे तो नहीं लंबे लंबे, आप देखेंगे मौसमी में बड़े बड़े रेसे पाए जाते हैं जो मोटे, जिसमें रस भरा रहता है। फ्रूट इज मैनी चैम्बर्ड, कई सारे चैम्बर, जैसे कि ऑरेंज, सीट्रस, ये हेस्पेरिडियम होता है, ध्यान रखें कैसा होता है। Pomae, pomae develop from inferior ovary, thalamus become fleshy and surrounded the ovary. Edible part हो इसमें होता है, खाने योग्य भाग होता है, जैसे कि पियर और एप्पल, ये सब किस में आते हैं, पोमी में आते हैं, रखिएगा पियर और एप्पल। ब्लास्टा, ब्लास्टा किस में आता है, ब्लास्टा, ब्ला, ब्लास्टा, ब्लास्टा किस में आता है, develop from inferior ovary. Pericarp become hard, इनकी पेरिकार्प मजबूत होती है। एडिबल पार्ट जो होता है टेस्टा, जैसे कि पोमीग्रांटी, अनार, कई बार पूछा गया ब्लास्टा। फिर आता है एम्फीसार्का। एम्फीसार्का के अंतर्गत कौन आता है, एम्फीसार्का में कैथा आता है और वेल आता है, यानी एलिफेंट एप्पल, कैथा को बोलते हैं एलिफेंट एप्पल और वेल को बोलते हैं वुड एप्पल, इनमें देखने को मिलता है एम्फीसार्का। एग्जाम्पल ही केवल पूछता है। एग्रीगेट फूड पुंज फल जो देखते हैं, पुंज फल क्या आता है, इटेरियो ऑफ फॉलिकल, ये कैलोट्रोपिस में देखने को मिलता है। इटेरियो, इटेरियो ऑफ बेरिस, ये किस में देखने को मिलता है, कस्टर्ड एप्पल, शरीफा में देखने को।
इटेरियो ऑफ ड्रूप रस भरी में देखने को मिलता है। मल्टीपल या कंपोजिट फ्रूट की बात करेंगे तो कंपोजिट फ्रूट में क्या होता है, डेवलप फ्रॉम होल इन्फ्लोरेसेंस, पूरे इन्फ्लोरेसेंस से मल्टीपल फ्रूट या कंपोजिट फ्रूट डेवलप होते हैं। ये सोरोसिस और साइकोनस होते हैं। क्या होते हैं? दो प्रकार के। सोरोसिस किसमें देखने को मिलता है? Develop from spadix and catkin, ये स्पैडिक्स और कैटकिन से डेवलप होते हैं, जैसे कि jack fruit, Artocarpus. Arto jack fruit का मतलब समझते हैं, जैसे कि क्या बोलते हैं उसको, कटहल, कटहल आर्टोकार्पस में, अनानास पाइनएप्पल में सोरोसिस देखने को मिलता है। मोरस सहतूत, पूरा पूरा इन्फ्लोरेसेंस बदल जाता है। साइकोनस में क्या होता है? साइकोनस में डेवलप फ्रॉम हाइपेंथोडियम, ये साइकोनस किसमें देखने को मिलता है? साइकोनस, ध्यान रखिए ये क्वेश्चन बना है, ये भी बना है, ये भी क्वेश्चन बन चुका है। साइकोनस प्राय फाइकस जैसे कि गूलर, अंजीर और क्या बोलते हैं आपके बरगद आदि में देखने को मिलता है syconus. Develop from the hypanthodium and cyathium inflorescence से साइकोनस डेवलपमेंट होता है। तो इस तरह से आपका आज फ्रूट खत्म हुआ और इन PLACENTATION खत्म हुआ। कल हम लोग जो चर्चा का विषय लेकर चलेंगे तो कल हम लोग चर्चा का विषय स्टेम को लेकर चलेंगे। तो आज के लिए इतना ही। वीडियो कैसा लगा कमेंट जरूर करें। तो इसी के साथ दोस्तों नमस्कार।